Ugh जैसे जैसे वेज्ञानेक इतिहास के पन्ने पलठते हैं तो ऐसे कई खुलासे होते हैं जो सभी को हैरान कर देते हैं ये खुला से बताते हैं कि देश और दुनिया में हजारों साल पहले क्या हुआ अब इसी कड़ी में जर्मनी के पुरातत्व विदो को इसराइल में 12,000 साल पुराना मचली पकड़ने वाला कांटा मिला है बताये जा रहा है ये कांटा हड़ी से बना हुआ है मचली पकड़ने का सिलसिला निश्चित तोर पर नया तो है नहीं ये पिछले कई सो सालों से चला आ रहा है सदियों से लोग मचली पकड़कर खाने और बेचने का काम करते आ रहे है इतिहास के पन्नों में इसको लेकर तरह तरह की बाते दर्ज है लेकिन अगर आप कभी मचली पकड़ने के इतिहास को लेकर सर्च करेंगे तो आपको ज्यादा कुछ नहीं मिलेगा ये काम कैसे शुरू हुआ कहां सबसे पहले शुरू हुआ इसका इतिहास क्या रहा है इसके बारे में पुखता तौर पर कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है ऐसा इसलिए क्योंकि वक्त के साथ-साथ मचली पकड़ने वाले कांटे और डंडे नश्ट होते चले गए इसलिए इसको लेकर कोई रिसर्च पुखता तौर पर नहीं हो पाई इसराइल के हूला घाटी में जॉर्डन नदी में मिला है इसे अविश्वस्निय उपकरन कहा जा रहा है और ऐसा इसलिए क्योंकि अभी तक ऐसा माना जाता था कि मचली पकड़ने का इतिहास ज्यादा से ज्यादा पांच-छे हजार साल पुराना ही होगा ऐसे में 12,000 साल पुराना मचली पकड़ने का कांटा मिलना वैग्यानिकों के लिए बड़ी बात है इस पर रीसर्च कर इसके इतिहास को लेकर और पुखता जानकारी दी जा सकी है प्रोफेसर गोनेन शरोन ने एक इंटर्व्यू में कहा ये मचली पकड़ने का कांटा आकार में आश्चरेजनक तरीके से आधुनिक कांटों के बेहत करीब है और हस्त कला का बढ़िया उधारन है इसको इस तरह से बनाये गया था ताकि मचली फसने के बाद फिर भाग न सकी शोटकरताओं को हडियों से बने कुल 19 कांटे और खाचिदार पत्थर मिले है शोटकरताओं का मानना है कि इन पत्थरों का इस्तिमाल मचली पकड़ने के डंडे के वजन के लिए किया जाता था वैसे अब तक जितने भी मचली पकड़ने के कांटे मिले हैं, वो सब अलग-अलग तरह के रही हैं, जो बताते हैं कि शुरुवात में कई तरह के उपकरण तयार किये गए थे, किसी एक तरह के उपकरण से मचली नहीं पकड़ी जाती थी खैर फिलाल, 12,000 साल पुराने इस उपकरण को लेकर आप क्या सोचते हैं, अपनी राए कमेंट कर हमें जरूर बताएं